नमस्कार दोस्तों, CASS Classes में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि पूरा CASS Classes का परिवार अच्छा होगा, ठीक होगा और आने वाले HSSC के एग्जाम की तैयारी भी कर रहा होगा। प्यारे साथियों, आज मैं आपके सामने एक बार फिर से हरियाणा जीके की सबसे बेहतरीन लाजवाब करंट अफेयर और पुरानी हरियाणा जीके की क्लास लेके आया हूं। आप मेरे साथ में जुड़े रहना। आज इस वीडियो में हम वो पर्सन करेंगे जो एग्जाम के व्यू, एग्जाम के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके साथ साथ हम हरियाणा के अंदर करंट अफेयर भी सीखेंगे, haryana current affiars भी पढ़ेंगे। तो प्यारे साथियों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि 12 जैन मंदिर हरियाणा के किस जिले में स्थित है? 12 जैन मंदिर हरियाणा के किस जिले में स्थित है? बहुत शानदार प्रश्न है दोस्तों ये क्वेश्चन है। 12 जैन मंदिर, 12 जैन मंदिर हरियाणा के किस जिले में? 12 जैन मंदिर का जिक्र करें तो हरियाणा के कौन से मंदिर में? देखो दोस्तों, यदि आपसे प्राचीन समय में बात करें जैन धर्म का मुख्य केंद्र बिंदु तो बात अलग है। जैन धर्म का मुख्य केंद्र बिंदु प्राचीन समय में कौन सा शहर हुआ करता था तो हांसी बता देना, हांसी। लेकिन 12 जैन मंदिर का जिक्र करें ना, 12 जैन मंदिर कहां है तो दोस्तों आप सोनीपत बता देना, सोनीपत। बाबा सरवण के नाम पर जो शहर बसा है वो सोनीपत है। महाभारत कालीन नाम जिसका पुराना नाम क्या है? सोनप्रस्थ है। सोने का शहर सोनीपत को कहते हैं, लेकिन सोना मिलता नहीं है। मिलता है सोना कहां पर? नारायणगढ़ में। नारायणगढ़ कहां है? अंबाला में। अंबाला कहां है? हरियाणा में। हरियाणा कहां है? भारत में। भारत कहां है? एशिया में। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना कि हरियाणा में प्राचीन समय में जैन धर्म का मुख्य केंद्र बिंदु कौन सा हुआ करता था? हांसी। और हांसी जिसका पुराना नाम आसी, और आसीगढ़ का किला किसने बनवाया था दोस्तों? पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था, पृथ्वीराज चौहान ने। लेकिन 12 जैन मंदिर कहाँ है तो दोस्तों सोनीपत में बता देना, सोनीपत में 12 जैन मंदिर पड़ते हैं। एक और मंदिर है सोनीपत में बड़ा ही फेमस, जिसका नाम घपड़ेश्वर मंदिर। घपड़ेश्वर मंदिर सोनीपत में, घंटाघर मंदिर भिवानी में, और घंटेश्वर मंदिर का जिक्र किया जाए ना तो घंटेश्वर मंदिर रेवाड़ी में। हरियाणा में सनातन धर्म का सबसे पुराना मंदिर, हरियाणा में सनातन धर्म का सबसे पुराना मंदिर जिसका नाम घंटेश्वर मंदिर है, जो 250 वर्ष पुराना है, जो रेवाड़ी के अंदर पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट, धमतान साहिब गुरुद्वारा जींद में किस गुरु से संबंधित है? तो भाई क्वेश्चन तो बड़ा ही शानदार है कि धमतान साहिब जो गुरुद्वारा है ना, धमतान साहिब गुरुद्वारा, पहली बात तो क्वेश्चन ये कि ये गुरुद्वारा कहां पर पड़ता है तो आप दोस्तों बता देना जींद में। लेकिन क्वेश्चन ये पूछे कि जींद में ये गुरुद्वारा कहां है? धमतान साहिब गुरुद्वारा यदि पूछा जाए कि धमतान साहिब गुरुद्वारा कहां है, जींद में। लेकिन जींद में कहां है तो आप बता देना दोस्तों नरवाना में है, नरवाना में। और कौन से सिख गुरु से संबंधित है तो सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर से संबंधित है। भाई साहब बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया शानदार है प्रश्न दोस्तों। अरे लाडलो क्वेश्चन ये है कि धमतान साहिब गुरुद्वारा हरियाणा में कहां है तो आप बता देना नरवाना में।
धमतान साहिब गुरुद्वारा है नरवाना में। नरवाना कहाँ है? जींद में। और नरवाना में जो धमतान साहिब गुरुद्वारा है ना लाडलो, ये किससे संबंधित है? तो ते, गुरु तेग बहादुर से संबंधित है, सिखों के नौवे गुरु। सिखों के नौवे गुरु जिसका वध किसने करवाया था? तो अब बता देना दोस्तों, औरंगजेब ने। जिंदा पीर किसे कहते हैं? औरंगजेब। और औरंगजेब के शासनकाल में सतनामियों का विद्रोह कहाँ हुआ था? नारनौल में। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन और भी शानदार है, ये तो आपने आज तक पढ़ा ही नहीं होगा। उरुस, उरुसवती संग्रहालय कहाँ है? उरुसवती, भाई बहुत बढ़िया, उरुसवती संग्रहालय, उरुसवती जो संग्रहालय है ना, उरुसवती जो म्यूजियम है, ये हरियाणा में कहां पर पड़ता है? दोस्तों साइबर सिटी गुरुग्राम के अंदर पड़ता है, गुरुग्राम में। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। उरुसवती संग्रहालय कहाँ है? उरुसवती संग्रहालय का जिक्र किया जाए कि उरुसवती संग्रहालय कहाँ है, तो लाडलो बता देना गुरुग्राम में। गुरु द्रोणाचार्य की नगरी जो है ना गुरुग्राम, उसके अंदर पड़ता है उरुसवती संग्रहालय। उरुसवती संग्रहालय कहां पर स्थित है? तो लाडलो क्या बताओगे? गुरुग्राम। उरुसवती संग्रहालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों आप बता देना गुरुग्राम में स्थित है। कुरुक्षेत्र में महाभारत स्थलों के पुरातात्विक साक्ष्य के प्रथम प्रकाश डालने वाले कौन, प्रकाश डालने वाले कौन थे? भाई कुरुक्षेत्र के अंदर देखो क्वेश्चन क्या है, एक बार थोड़ा सा ये मिस्टेक हो गया। कुरुक्षेत्र में जो महाभारत स्थल है, महाभारत के जो जितने भी स्थल है, पुरातात्विक जो साक्ष्य है, उसके बाद प्रथम प्रकाश डालने वाले कौन थे? मतलब कुरुक्षेत्र के अंदर महाभारत का युद्ध हुआ, उसके जो पुरातात्विक स्थल है ना, उनके ऊपर प्रकाश डालने वाला संग्रहालय कौन सा है? श्री कृष्ण संग्रहालय। भाई कुरुक्षेत्र का जो श्री कृष्ण संग्रहालय है ना, श्री कृष्ण संग्रहालय ये किससे संबंधित है? तो आप बता देना भाई साहब महाभारत से संबंधित है। कुरुक्षेत्र का जो श्री कृष्ण संग्रहालय वो किससे संबंधित है? तो दोस्तों लाडलो आप बता देना महाभारत से संबंधित है। और महाभारत के जितने भी पुरातात्विक स्थल कुरुक्षेत्र में है ना, उन पुरातात्विक स्थलों के बारे में बताया गया है श्री कृष्ण संग्रहालय के अंदर। या महाभारत से संबंधित जो भी चीजें कुरुक्षेत्र से मिली है वो कहां रखी है? श्री कृष्ण संग्रहालय में। अरे लाडलो श्री कृष्ण संग्रहालय कब बना था? उन्नीस सौ सतासी में। नाहर वन्य जीव अभ्यारण्य रेवाड़ी कब बना था? उन्नीस सौ सतासी में। अरे हरियाणा का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज मुरथल सोनीपत में दीनबंधु सर छोटूराम के नाम से कब बना था? उन्नीस सौ सतासी में। अरे लाडलो ध्यान रखना, पहली बार सूरजकुंड का मेला लगा था फरीदाबाद में उन्नीस सौ सतासी में। अरे लाडलो ध्यान रखना कि पहली बार हरियाणा में बुढ़ापा पेंशन की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सतासी में। और उस समय मुख्यमंत्री कौन हुआ करता था? चौधरी देवीलाल हुआ करता था। भाई साहब बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ेंगे, शानदार तरीके से, एकदम बेहतरीन, सबसे अलग, सबसे बेहतरीन, सबसे भयंकर तरीके से हम पढ़ेंगे।
आप मेरे साथ में बने रहें, बस सबसे बेहतरीन तरीके से पढ़ने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने पंजाबी को दूसरी भाषा कब घोषित की गई थी? हरियाणा सरकार ने पंजाबी को दूसरी भाषा कब घोषित किया? और बहुत शानदार प्रश्न है, बहुत जबरदस्त। हरियाणा सरकार ने पंजाबी को दूसरी राजकीय भाषा, हरियाणा सरकार ने हरियाणा की दूसरी राजकीय भाषा पंजाबी कब बनाई, अथवा हरियाणा सरकार ने पंजाबी को दूसरी राष्ट्रीय, सॉरी, राजकीय भाषा कब घोषित किया गया? अरे लाडलो, हरियाणा की पहली जो राजकीय भाषा है ना, हरियाणा की पहली जो राजकीय भाषा है वो हिंदी है, हिंदी। और हरियाणा की जो दूसरी राजकीय भाषा है ना दोस्तों, वो पंजाबी है, पंजाबी। लेकिन क्वेश्चन तो ये है कि हरियाणा सरकार ने पंजाबी को दूसरी राजकीय भाषा कब घोषित किया था? तो 2010 में घोषित किया था, 2010 में। आपको मालूम होगा लाडलो, राजीव गांधी तापीय विद्युत उत्पादन संयंत्र खैदड़ गांव में है, खैदड़ गांव जो हिसार में है, कब बना था? 2010 में। और यह भी ध्यान रखिएगा, हरियाणा सरकार ने पंजाबी को दूसरी राजकीय भाषा कब घोषित किया गया था? 2010 में। बड़ा ही जबरदस्त तरीके से पढ़ेंगे, सबसे शानदार। एक बार आप वीडियो को शेयर जरूर करते चलिएगा। नेक्स्ट पर्सन, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। 1948 में पंजाब सरकार नई राजधानी चंडीगढ़ बनाने के लिए भूमि आवंटित करती है, जिसकी अवस्थिति हरियाणा के किस जिले में थी? भाई ये क्वेश्चन तो बड़ा शानदार है, आज तक आपने क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं है। प्रश्न दोस्तों ये है कि 1948 में केंद्र सरकार एक चंडीगढ़ शहर बसाने के लिए जमीन खरीदती है। एक्चुअल में क्वेश्चन ये है कि 1948 में केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, चंडीगढ़ शहर बसाने के लिए जमीन खरीदती है, लेकिन उस समय जो चंडीगढ़ की जमीन खरीदी गई थी 1948 में, वो हरियाणा के कौन से जिले की जमीन थी? वो हरियाणा के कौन से जिले की जमीन थी? तो दोस्तों आप बता देना, अंबाला की जमीन हुआ करती थी, अंबाला की। अरे 1948 में चंडीगढ़ बसाण खातर, 1948 में चंडीगढ़ बसाण खातर जमीन खरीदते से हरियाणा सरकार, लेकिन उस समय जो हरियाणा सरकार जमीन खरीदे से ना चंडीगढ़ बसाण में, वह जमीन हरियाणा के कौन से क्षेत्र, कौन से जिले में थी? तो आप बता देना अंबाला जिले में थी भाई साहब, अंबाला जिले में, ठीक है ना, ध्यान रखना ये जबरदस्त तरीके से। वो जमीन हरियाणा के कौन से जिले में थी? अंबाला जिले में। लेकिन ये चंडीगढ़ कब बसायो गयो थो? तो आप बता देना भाई साहब, चंडीगढ़ बसायो गयो थो उन्नीस सौ बावन में। चंडीगढ़ बसायो गयो थो उन्नीस सौ बावन में। अरे कुरुक्षेत्र में एक बिड़ला मंदिर से, वो कुरुक्षेत्र का बिड़ला मंदिर कब बना था? उन्नीस सौ बावन में, जिसकी नींव रखी गई थी उन्नीस सौ बावन में। लेकिन कुरुक्षेत्र का बिड़ला मंदिर बना था उन्नीस सौ पचपन में। और किसने बनवाया था बिड़ला मंदिर? तो जुगल किशोर ने बनवाया था। अरे आपने ध्यान होगा कि भाई साहब वर्तमान में जो विदेश मंत्री है ना, वो एस जयशंकर से, लेकिन उस एस जयशंकर से पहले जो विदेश मंत्री था ना, वो सुषमा थी ना, वो सुषमा स्वराज थी, और वो सुषमा स्वराज प्रधान हरियाणा से थी। लेकिन उस सुषमा स्वराज का जन्म कब हुआ था भाई साहब? तो आप बता देना उन्नीस सौ बावन में ही उसका जन्म हुआ था।
उन्नीस सौ बावन में ही सुषमा स्वराज का जन्म हुआ था। अरे तुमने नू बेरा से हरियाणा में एक रेलगाड़ी सुधारने का कारखाना भी से, और हरियाणा में जो रेलगाड़ी सुधारने का कारखाना से, जो रेलवे वर्कशॉप है ना, वो भाई साहब जगाधरी में से, जगाधरी में। और ये जगाधरी के अंदर जो रेलवे वर्कशॉप भाई साहब कब बना था, तो उन्नीस सौ बावन में बना था। जगाधरी के अंदर रेलवे वर्कशॉप कब बना था, तो आप बता देना उन्नीस सौ बावन में ही बना था। जगाधरी रेलवे वर्कशॉप कब बने हो? उन्नीस सौ बावन में। कुरुक्षेत्र के बिड़ला मंदिर की नींव कब धरी गई? उन्नीस सौ बावन में। पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का जन्म कब हुए हो? उन्नीस सौ बावन में। और ध्यान रखना भाई साहब, चंडीगढ़, चंडीगढ़ जो है ना, चंडीगढ़ उसका कार्य बनना स्टार्ट हो गया था, चंडीगढ़ बनना स्टार्ट हो गया था उन्नीस सौ बावन में। लेकिन यो चंडीगढ़ है ना, वर्तमान में पंजाब के क्षेत्रफल में से, ध्यान रखियो, यो चंडीगढ़ पहले भाई साहब हरियाणा के क्षेत्रफल में था और अंबाला के क्षेत्रफल में था। और यो चंडीगढ़ जिसकी बसान, जिसने बसाण खातर जमीन जो खरीदी गई थी ना, वो उन्नीस सौ अड़तालीस में खरीदी गई थी, और लेकिन नींव रखी गई थी उन्नीस सौ बावन में। चंडीगढ़ का जाकिर रोज गार्डन किस सेक्टर में स्थित है? चंडीगढ़ का जाकिर रोज गार्डन, अरे क्वेश्चन था यो पूछे से एग्जामिनर की चंडीगढ़ का जो जाकिर रोज गार्डन, जाकिर रोज गार्डन है ना, यो जाकिर रोज गार्डन कौन से सेक्टर में स्थित है? तो चंडीगढ़ के सेक्टर सोलह में है। चंडीगढ़ का जाकिर रोज गार्डन कौन से सेक्टर में है? तो तुम बता दियो सेक्टर सोलह के अंदर चंडीगढ़ का जाकिर रोज गार्डन है। क्वेश्चन ये पूछ भी सकता है जाकिर रोज गार्डन, ये रोज गार्डन किस है? तो तुम के बताओगे कि जाकिर रोज गार्डन से ना भाई साहब, ये चंडीगढ़ के सेक्टर सोलह में से, जाकिर रोज गार्डन चंडीगढ़ के सेक्टर सोलह में स्थित से, ध्यान रखना। बहुत बढ़िया क्वेश्चन पढ़ाऊंगा दोस्तों, लेकिन इस वीडियो ना आप एक बार शेयर भी करते रहो, बड़े जबरदस्त तरीके से हम सीखेंगे ना। चंडीगढ़ का जाकिर रोज गार्डन है, ये कौन से सेक्टर में स्थित है? तो आप बता देना दोस्तों लाडलो कि कहां पर स्थित है, तो सेक्टर सोलह के अंदर स्थित है। उसके बाद अपना क्वेश्चन से दोस्तों, भारत इजराइल बागवानी परियोजना हरियाणा में, भारत इजराइल बागवानी परियोजना हरियाणा में कहां स्थित है? ये क्वेश्चन पूछे से है कि भारत और इजराइल की जो बागवानी परियोजना से, भारत और इजराइल की जो बागवानी परियोजना से संयुक्त रूप से, संयुक्त रूप से कि भारत और इजराइल की बागवानी परियोजना से वह कित से, तो आप बना देना घरोंडा में से, घरोंडा घरोंडा, घरोंडा के अंदर से। और घरोंडा कहां पर से दोस्तों, तो आप बता देना करनाल के अंदर से, करनाल के अंदर, ध्यान रखना। भारत इजराइल बागवानी परियोजना हरियाणा में कहां स्थित है? क्वेश्चन क्या है वो देख लो एक बार, भारत इजराइल बागवानी परियोजना कहां स्थित है, तो आप बता देना घरोंडा में से। और घरोंडा कित से, तो आप बता देना करनाल में। और करनाल कब बने थो? एक नवंबर उन्नीस सौ में करनाल बनया था, ध्यान रखना। सब्जी व फूल उत्कृष्टता केंद्र हरियाणा में कहाँ स्थित है? तो घरोंडा में स्थित है। हरियाणा की पहली एनसीसी अकादमी कित लागी थी? घरोंडा में लागी थी। और हरियाणा में पहली एनसीसी अकादमी घरोंडा में कब लागी थी? तो दोस्तों आप बता देना 2016 में लागी थी। 2016 में लागी थी घरोंडा में हरियाणा की पहली एनसीसी अकादमी। और आपसे पूछे कि एनसीसी बनी ही कब थी, तो एनसीसी कब बनी थी भाई साहब? 1948 में एनसीसी बनी थी। और 30 जनवरी 1948 में गोली मारी थी नथुराम गोडसे ने। किसके मारी थी? महात्मा गांधी के गोली मारी थी, ध्यान रखना। तो भारत इजराइल बागवानी परियोजना हरियाणा में कहां स्थित है? तो आप बताएंगे घरोंडा में। घरोंडा कहां है? करनाल में। और ये बागवानी परियोजना हरियाणा में अधिकतर जो बागवानी परियोजना है ना वो किसके ऊपर निर्भर है? तो आप बता देना दोस्तों इजराइल के ऊपर निर्भर है। तो प्यारे दोस्तों यदि हमने यह वीडियो अच्छी लगी हो ना तो एक बार इस वीडियो ने शेयर जरूर करियो। अपने जितने भी दोस्त हैं, आपके जितने भी स्टडी ग्रुप हैं, वहां पर इस वीडियो को एक बार भेजना जरूर। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय हरियाणा। और वीडियो को शेयर जरूर करके जाना, मेरे साथ में लगातार बने रहना। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।